बर्नौली के प्रमेय के सिद्धांत पर आधारित एक और उपकरण है, जिसकी सहायता से हम किसी भी नली में प्रवाहित होते हुए तरल के प्रवाह की दर ज्ञात कर सकते हैं। इस उपकरण को हम वेंचुरीमीटर के नाम से जानते हैं। तो आइए देखते हैं ये वेंचुरीमीटर काम कैसे करता है। बच्चों, वेंचुरीमीटर कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। हम देख रहे हैं कि इस नली में बीच का जो एरिया है वो सकरा है, मतलब इसका क्षेत्रफल इन दोनों जगहों की तुलना में, दोनों सिरों के तुलना में कम है। और जब इसको हम किसी भी पाइप के साथ जोड़ देते हैं तो वो पाइप में प्रवाहित होने वाले द्रव के प्रवाह की दर को बताता है। अब इसे कैलकुलेशन किस प्रकार करते हैं, आइए इसे हम देखते हैं। तो सबसे पहले इस वेंचुरीमीटर का कंस्ट्रक्शन हम देख लेते हैं। हम देख चुके हैं। अब मान लीजिए इसका जो मोटा वाला हिस्सा है इसको मैं एक्स से दर्शा रही हूँ और जो पतला वाला हिस्सा है इसको वाई से दर्शा रही हूँ। हम देख रहे हैं यहाँ पर कि मोटे वाले हिस्से से भी एक नली ऊर्ध्वाधर यानी कि वर्टिकल अटैच्ड है और पतले वाले हिस्से भी से भी एक नली वर्टिकली अटैच्ड है। और जब इसमें से कोई भी द्रव प्रवाहित होते हुए आगे निकलेगा तो हम देखते हैं कि प्रेशर के कारण ये द्रव इस मोटी वाली नली से जुड़े हुए ऊर्ध्वाधर नली से भी, अ, में भी ऊपर की ओर चढ़ेगा, जबकि जो पतली वाली नली दिख रही है उससे भी जो ऊर्ध्वाधर नली अटैच्ड है उसमें भी ऊपर की ओर चढ़ेगा। और इन दोनों नलियों में जो लेवल का डिफरेंस आता है उसको कैलकुलेट करके हम इस नली से प्रवाहित होने वाले किसी भी द्रव के प्रवाह की दर को ज्ञात कर सकते हैं। मतलब बेसिकली हमको ये हाइट को ही नोट करना होता है। अब ये जो मोटा वाला क्रॉस सेक्शन एरिया है इसको एक्स ले रहे हैं और पतले वाले को वाई ले रहे हैं। ए, मोटे वाले का क्रॉस सेक्शन एरिया मान लीजिए ए वन है, यहाँ पर द्रव का वेग वी वन है, और पतले वाले हिस्से की बात करें यानी वाई वाला जो दिख रहा है वहां पे क्रॉस सेक्शन एरिया ए टू ले रहे हैं और यहाँ पर द्रव का वेग वी टू ले रहे हैं। इससे जो एक्स वाले पोर्शन से जो नली ऊर्ध्वाधर जुड़ी है मान लो उसे हम एम लेते हैं और ये वाई वाले हिस्से से जो नली जुड़ी है इसे हम एन लेते हैं। अब इस वेंचुरीमीटर को हमने एक पाइप से जोड़ दिया जिसमें कि द्रव प्रवाहित हो रहा है, तो द्रव इसके अंदर से भी होकर गुजरेगा। अब ये एक्स वाले पोर्शन में हम देखें तो क्रॉस सेक्शन एरिया अधिक है तो यहाँ पर वेग कम होगा, जबकि इस वाई वाले हिस्से को देखें तो क्रॉस सेक्शन एरिया कम है तो यहाँ पर वेग अधिक होगा, और जहां पर वेग अधिक होगा वहां पर दाब कम होगा, जहां पर वेग कम होगा वहां पर दाब अधिक होगा। इसका मतलब एक्स वाले हिस्से में वेग कम होने के कारण यहाँ पर दाब अधिक होगा और इसीलिए एम वाली नली में जो द्रव का लेवल होगा वो अधिक होगा।
जबकि हम y वाले हिस्से में देखें तो यहाँ पर वेग अधिक है तो दाब कम होगा और इसलिए इस नली में, एन नली में द्रव का लेवल कम होगा। तो यहाँ से हमने कॉन्सेप्ट को समझ लिया। अब हम इसका मैथमेटिकल ट्रीटमेंट देखते हैं। मान लीजिए x वाली पोर्शन में हम दाब P1 लेते हैं और y वाले पोर्शन का दाब P2 लेते हैं। तो ये तो क्लियर है कि P1 is greater than P2। अब इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से हमने जाना A1 V1 बराबर A2 V2 होता है और यहाँ से हम देखें तो A1 अपॉन A2 बराबर होगा V2 अपॉन V1। इसे हम समीकरण एक दे देते हैं। अब यहाँ पर हम अप्लाई करते हैं बर्नौली का प्रमेय। ये जो वेंचुरीमीटर है ये क्षैतिज रखा गया है और इसलिए यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा एक होगी, सभी क्रॉस सेक्शन एरिया पर एक समान होगी। तो हमारे पास अब दो ऊर्जाएँ बच जाती है, एक दाब ऊर्जा और गतिज ऊर्जा। इनका योग अब हर क्रॉस सेक्शन एरिया में समान होना चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पे समीकरण लिखेंगे x वाले क्षेत्रफल के लिए और y वाले क्षेत्रफल के लिए, दोनों के लिए निकालेंगे और इनको हम बराबर करेंगे, क्योंकि बर्नौली के प्रमेय के अनुसार कुल ऊर्जा का योग हमेशा नियत रहता है। तो x स्थिति में दाब ऊर्जा लिखेंगे P1 plus half rho V1 square गतिज ऊर्जा बराबर y वाले हिस्से के लिए यानी कि P2 plus half rho V2 square, जहां रो इस नली के अंदर से प्रवाहित होते हुए द्रव का घनत्व है। अब बस पक्षांतर करेंगे इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, इसे सरल करने के लिए। तो हम लिखेंगे P1 minus P two बराबर half rho V two square minus half rho V one square. अब राइट हैंड साइड हम देखें तो रो दोनों में कॉमन है, हाफ कॉमन है, कॉमन निकाल लेते हैं तो हो जाएगा one by two rho V two square minus V one square. अब ये जो ब्रैकेट के अंदर हमारे पास टर्म है, इसमें से यदि we one common लेती हूँ, यदि मैं we one square common लेती हूँ तो ये समीकरण कुछ इस प्रकार हो जाएगा, half rho V one square bracket के अंदर पहले वाले टर्म में we one है ही नहीं, तो हम इसको we one square से भाग देंगे, तो ये जाएगा V two square upon V one square minus one. ये हमने ऐसे क्यों किया ये हम आगे देखेंगे जब हम इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे V two upon V one का मान समीकरण एक से हमने निकाला था। और किसी भी नली के अंदर द्रव कितने वेग से प्रवाहित हो रहा है इसको कैलकुलेट करना मुश्किल है, जबकि नली के क्रॉस सेक्शन एरिया को कैलकुलेट हम कर सकते हैं। चाहे तो हम वर्नियर कैलिपर का सहायता ले सकते हैं और किसी भी माध्यम से हम इस नली के क्रॉस सेक्शन एरिया को माप सकते हैं। तो ये ज्ञात करना हमारे लिए आसान है, इसलिए हमने फॉर्मूले को A1 और A2 के रूप में कन्वर्ट करना चाहा। अब समीकरण एक से हम मान रख देते हैं तो हमें मिलेगा P1 minus P two बराबर one by two rho V one square. अब ये हो जाएगा A one square upon A two square minus one.
अब सिंप्लीफाई कर देते हैं, ए टू स्क्वायर एलसीएम हो जाएगा तो हमें मिलेगा A one square minus A two square. और यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो P one minus P two है, यानी दाब का अंतर। और दाबांतर निकालने का फॉर्मूला हमने देखा है, ये होता है रो जी एच, जहां पर रो द्रव का घनत्व होता है, जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और एच हाइट होती है। मतलब जो हाइट के अंतर के कारण जो दाब में अंतर आ रहा है उसको हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर भी हम देखें एम नली और एम नली में दोनों में वाटर लेवल में हाइट का अंतर है, इसे हम एच से दर्शा रहे हैं और इसीलिए यहाँ पे जो दाब का अंतर होगा उसको भी हम इसी फॉर्मूले से दर्शाएंगे। हम लिखेंगे एच रो जी बराबर half rho V one square bracket के अंदर A one square minus A two square upon A two square, और दोनों पक्षों से रो कैंसिल करेंगे। हमको ज्ञात करना है वेग, मतलब प्रवाह की दर हम निकालने वाले थे, तो हम पहले यहाँ पर वेग ज्ञात करेंगे। तो v1 वाले पोर्शन को सेपरेट करेंगे तो v1 square equal to हो जाएगा, हमने सिर्फ पक्षांतर किया यहाँ पर, two H G A two square upon A one square minus A two square, और यहाँ से v1 बराबर हो जाएगा रूट अंडर, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेते हैं, स्क्वायर रूट कर देते हैं, तो ये होगा two root under two H G A two square upon A one square minus A two square. अब ए टू स्क्वायर ये स्क्वायर रूट से बाहर निकल जाएगा और हम लिखेंगे we one बराबर A two root under two G H upon A one square minus A two square. यदि नली में प्रति एकांक सेकंड में जो द्रव प्रवाहित हो रहा है उसके आयतन को मैं Q से प्रदर्शित करती हूं, तो आयतन कैसे निकालेंगे? क्रॉस सेक्शन एरिया का क्षेत्रफल और एक सेकंड में उसने कितनी दूरी तय की। एक सेकंड में तय की गई दूरी उसके वेग के बराबर ही होगी, यानी कि यदि हम यहाँ पर वेंचुरीमीटर का पहला वाला क्षेत्रफल देखें तो यहाँ पर वेग v1 है, तो ये तय की गई दूरी द्रव की v1 होगी और यहाँ पे क्षेत्रफल है A1, तो हम लिख सकते हैं A1 into we one, और यही द्रव के प्रवाह की दर को बताएगा, क्योंकि कितना आयतन एक सेकंड में प्रवाहित हो रहा है, मतलब कितना आयतन एक सेकंड में प्रवाहित हो रहा है, अगर ये ज्ञात करते हैं तो वो द्रव के प्रवाह की दर को ही बता रहा है, क्योंकि जब हम समय से भाग देते हैं इसका मतलब वो क्वांटिटी दर को रिप्रेजेंट करती थी, तो यहाँ पर ये द्रव के प्रवाह की दर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये हम मान लीजिए Q से दर्शाते हैं, तो Q इक्वल टू हमने लिया A one we one अब ये V1 का मान रख देते हैं तो Q बराबर यानी कि वेग प्रवाह की दर बराबर हो जाएगा A1 और V1 का मान रखते हैं तो ये जगह into A two root under two G H upon A one square minus A two square. और इस फॉर्मूले से हम किसी भी नली में बहने वाली द्रव के प्रवाह की दर को कैलकुलेट कर सकते हैं। इस सूत्र को यदि हम देखें तो यहाँ पर हमको इस वेंचुरी मीटर के मोटे वाले हिस्से का क्रॉस सेक्शन एरिया मालूम होना चाहिए और पतले वाले हिस्से का क्रॉस सेक्शन एरिया मालूम होना चाहिए। साथ ही ग्रेविटी का मान तो हम जानते हैं इस नली में, साथ ही यहाँ पर जो दो नलियां हैं जो इन दोनों क्रॉस सेक्शन एरिया से जुड़ी हुई हैं उनमें द्रव के लेवल का अंतर भी मालूम होना चाहिए। इसको ज्ञात करके हम द्रव की प्रवाह की दर को इस वेंचुरीमीटर की सहायता से ज्ञात कर सकते हैं। और इस समीकरण से हम देखें तो ये दोनों क्रॉस सेक्शन एरिया ये नियत है, किसी भी वेंचुरीमीटर की बात कर रहे हैं। ग्रेविटी का मान वो भी नियत है। तो जो द्रव के प्रवाह की दर होती है वो इन दोनों ऊर्ध्वाधर नलियों में द्रव के जो लेवल का अंतर है उसके स्क्वायर रूट के प्रोपोर्शनल होती है, समानुपाती होती है। और इसलिए द्रव प्रवाह की दर अधिक होगी तो दोनों ही नलियों में जो द्रव के लेवल का अंतर है वो भी अधिक होगा। और इस तरह से हम इस हाइट डिफरेंस को ही देखकर समझ सकते हैं कि किसी भी नली में द्रव के द्रव का प्रवाह कैसा होगा। बर्नौली के प्रमेय से जुड़े उदाहरणों को समझने के बाद आइए इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
एक वायुयान क्षैतिज दिशा में उड़ रहा है। उसके पंख के ऊपरी पृष्ठ का वायु का वेग 120 मीटर प्रति सेकंड तथा निचले पृष्ठ पर 100 मीटर प्रति सेकंड है। यदि वायु का घनत्व 1.3 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब हो तो पंख के निचले और ऊपरी पृष्ठों के मध्य दाबांतर ज्ञात कीजिए। बर्नौली के प्रमेय से P1 plus half rho V1 square equal to P2 plus half rho V2 square, क्योंकि यहाँ पर H1 बराबर H2 है, तो हम लिखेंगे P2 minus P1 बराबर half rho V1 square minus V2 square. यहाँ दिया गया है घनत्व रो बराबर 1.3 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, V1 यानी कि वेग 120 मीटर प्रति सेकंड और V2 100 metre प्रति सेकंड। ये सारे मान इस सूत्र पे रखने पर हमें मिलेगा P2 minus P1 equal to one by two into one point three bracket के अंदर 120 का स्क्वायर माइनस 100 स्क्वायर। उसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा one upon two into one point three into four four zero zero और इन सबको गुणा करके और 1.3 को 4400 से गुणा करके दो से भाग देने पर हमें मिलेगा 2860 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर।
अब तक हमने द्रव से जुड़े हुए ऊर्जाओं के बारे में चर्चा की, तो इसके आधार पर मुझे आप इस प्रश्न का आंसर दीजिए। गहरा जल शांत होता है। यदि हम जल को डिस्टर्ब करते हैं तो उसके ऊपरी के हिस्से में डिस्टर्बेंस दिखता है, पर जब हम गहराई में जाते हैं तो जल शांत ही रहता है। ऐसा क्यों होता है? हमने बर्नौली के प्रमेय से पढ़ा कि तीनों ऊर्जाओं का योग नियत रहेगा, और साथ में ये भी जाना कि यदि दाब अधिक होगा तो उस जगह पर वेग कम होगा और दाब कम होगा तो वेग अधिक होगा। जब हम गहरे जल की बात करें तो गहराई में स्थैतिक दाब अधिक होता है और दाब अधिक होने के कारण वहां पर द्रव का वेग कम होगा, और इसीलिए जितना ही द्रव गहराई में होता है यानी कि गहरा होता है वो उतना ही शांत होता है। जबकि ऊपरी सतह की बात करें तो वहां पर दाब कम होता है और इसी कारण ही वहां पर द्रव का वेग अधिक होता है। इसलिए जो हलचल होती है या उथल-पुथल होती है वो हमेशा ऊपरी सतह पर होती है, जबकि गहराई में द्रव हमेशा ही शांत रहता है। अब बच्चों मान लीजिए हम ऐसे ही एक गहरा द्रव लेते हैं, मतलब ये द्रव गहरी वाले कंटेनर में है, एक टंकी में बंद है, और यदि हम इस टंकी में कहीं पर छेद कर देते हैं तो क्या होता है? उस छिद्र से द्रव बाहर की ओर आता है। उस छिद्र से जब द्रव बाहर की ओर चलना प्रारंभ करता है तो उसमें एक क्षैतिज वेग होता है और उसी वेग से द्रव इस छिद्र से बाहर आता है। लेकिन जब द्रव छिद्र से आगे की ओर बढ़ना शुरू करता है उस समय इसका पथ परवलयाकार हो जाता है और इस तरीके से वो किसी भी छिद्र से बाहर की ओर गिरता है। वैज्ञानिक टोरिसेली ने बताया कि इस छिद्र से बहने वाले द्रव का वेग कितना होगा। उनके अनुसार इस छिद्र से बहने वाले द्रव का वेग उतना ही होगा जितना द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ से दूरी है। यदि उतनी ही ऊंचाई से किसी वस्तु को हम ऊपर से नीचे स्वतंत्र रूप से छोड़ते हैं और उतनी ऊंचाई में आते हुए वो जितना वेग ग्रहण कर लेता है, इस छिद्र से बाहर निकलने वाले द्रव का वेग भी उतना ही होगा। हम जानते हैं किसी भी वस्तु को जब स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाता है तो वो गुरुत्व के अधीन नीचे गिरना प्रारंभ करती है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल किसी भी वस्तु को अपने केंद्र की ओर आकर्षित करता है और वस्तु का वेग धीरे-धीरे नीचे की ओर बढ़ने लगता है, जिसे हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं।
अब जब वस्तु को एक ऊंचाई पर रखा जाएगा और उसे स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाएगा तो धीरे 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 उसका वेग बढ़ने लगेगा। तो ये इस स्वतंत्र पृष्ठ से इस छिद्र तक की जितनी ऊंचाई होगी, वो उतनी दूरी तय करने पर जितने वेग को ग्रहण कर लेता है, वो छिद्र से भी जब द्रव बाहर निकलता है तो उसका वेग भी उतना ही होता है। और इसे हम टॉरिसेली के प्रमेय के नाम से जानते हैं। तो चलिए इस टॉरिसेली के प्रमेय को सिद्ध करते हैं और साथ ही जो इस द्रव का वेग है इस छिद्र से बाहर, उसे कैलकुलेट करते हैं। किसी भी टंकी से, छिद्र से द्रव के बाहर निकलने वाले वेग को हम एक खास नाम से जानते हैं। इसे हम वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स यानी बहिस्राव वेग कहते हैं। तो चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। मान लीजिए इस टंकी की ऊंचाई हम कैपिटल एस से दर्शा रहे हैं और इस टंकी में रो घनत्व का द्रव स्टोर है और ये पूरे टंकी में स्टोर है, मतलब इस द्रव का लेवल इस टंकी की हाइट के बराबर होगा। अब ये टंकी ओपन है, यहाँ पर द्रव का एक स्वतंत्र पृष्ठ है। अब इस द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ को हम देखें तो इस पर वायुमंडल के द्वारा दाब आरोपित किया जा रहा है और इस दाब के कारण ही इस द्रव में इस पृष्ठ पर दाब ऊर्जा होगी और ये पृष्ठ शांत है, द्रव अभी शांत है, इसलिए इस पृष्ठ की गतिज ऊर्जा शून्य होगी। और इस पृष्ठ को हम देखें तो ये सबसे मैक्सिमम हाइट पर है और इसीलिए इस पृष्ठ पर स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होगी। और स्वतंत्र पृष्ठ की कुल ऊर्जा निकालें तो इसका समीकरण इस प्रकार लिख सकेंगे, P जिसे हम दाब ऊर्जा कह रहे हैं, गतिज ऊर्जा शून्य होगी इसलिए जीरो लिख रहे हैं, स्थितिज ऊर्जा रो जी एच, ये तीनों का योग होगी। अब हम छिद्र ए पर द्रव की कुल ऊर्जा निकालते हैं। ये छिद्र ए स्वतंत्र पृष्ठ से एच दूरी पर स्थित है। अब यहाँ पर इसकी तीनों ऊर्जाओं का योग लेंगे तो इस छिद्र पर द्रव की कुल ऊर्जा को बताएगा। दाब ऊर्जा P होगी, स्थितिज ऊर्जा हाफ रो वी स्क्वायर और गतिज ऊर्जा रो जी एच होता है, जहां पे एच सतह से ऊंचाई होती है। यहाँ पर सतह से ऊंचाई कितनी होगी? यदि इस टंकी की कुल ऊंचाई h है और स्वतंत्र पृष्ठ छिद्र की गहराई या दूरी स्मॉल एच है, तो ये जो दूरी है सतह से इस छिद्र की, ये h माइनस एच होगी और इसलिए हम ये हाइट के जगह पे h माइनस एच लिखेंगे।
और ये जो हमने कुल ऊर्जा का समीकरण लिखा है, ये प्रति एकांक आयतन के लिए लिखा गया है। बर्नौली के प्रमेय के अनुसार ये स्वतंत्र पृष्ठ की कुल ऊर्जा और इस छिद्र ए पर जो द्रव है उसकी कुल ऊर्जा बराबर होनी चाहिए, क्योंकि प्रत्येक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर जहाँ पर द्रव भरा गया है या जहाँ से द्रव प्रवाहित हो रहा है, ये तीनों ऊर्जाओं का योग नियत होता है। तो हम इन दोनों स्थितियों की कुल ऊर्जा को बराबर कर देते हैं और इस प्रकार हम लिखेंगे
P plus rho g H बराबर P plus half rho V square plus rho g H minus H. दोनों पक्षों से P और P cancel करेंगे तो हमें मिलेगा रो जी एच बराबर half rho V square plus यहाँ पर रो जी को हम अंदर ब्रैकेट में गुणा करेंगे और हमें प्राप्त होगा rho g H minus rho g H. दोनों पक्षों से रो जी एच कैंसिल करने पर यानी समीकरण को और हल करने पर हमारे पास केवल दो ही पद बच जाएँगे और हम इस प्रकार लिख सकते हैं half rho V square minus rho g H बराबर जीरो और हाफ रो वी स्क्वायर बराबर रो जी एच और यहाँ से वी स्क्वायर बराबर होगा टू जी एच और वी बराबर होगा root under two g H.
इस प्रकार छिद्र ए से इस द्रव का बहिस्राव वेग v बराबर root under two g H होगा। और टॉरिसेली ने बताया कि ये वेग उतना ही होगा जब एक वस्तु को स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाए तो ये h दूरी तय करने में जितना भी वेग प्राप्त करती है ये उसी वेग के बराबर होगा। तो चलिए हम वस्तु के वेग को ज्ञात करते हैं और देखते हैं ये बहिःस्राव वेग के बराबर आता है या नहीं। मान लीजिए हमने इस h ऊंचाई पर एक वस्तु ली है, जितनी दूरी पर हमने छिद्र किया था, स्मॉल h दूरी पर छिद्र किया था, तो हम यहाँ पर वस्तु की भी ऊंचाई पृथ्वी की सतह से स्मॉल h लेंगे। अब जब इसे ऊंचाई से h ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाएगा, इसका मतलब इसका आरंभिक वेग शून्य होगा। और जब ये पृथ्वी की सतह पर आता है, टच करने को रहता है लगभग, तब इसका वेग कितना होगा इसे कैलकुलेट करते हैं। तो गति के तीसरे समीकरण के अनुसार v square बराबर u square plus two A S होता है। अब यहाँ पर जो त्वरण है वो गुरुत्वीय त्वरण होगा, इसलिए हम a के स्थान पर g लिखेंगे और s यानी जो विस्थापन है वो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी होगी, यानी यहाँ पर ये ऊंचाई होगी, तो s के स्थान पर हम h लिखेंगे। तो होगा v square बराबर zero plus two g h और यहाँ से v square बराबर टू जी एच और v बराबर root under two g h, और यही टॉरिसेली का प्रमेय है। तो इस प्रकार बच्चों हमने टॉरिसेली के प्रमेय को सिद्ध किया।
और साथ ही हमने बहिःस्राव वेग का भी मान कैलकुलेट किया। और इस सूत्र से हम देखें तो ये जो बहिःस्राव वेग है ये h पर निर्भर कर रहा है, यानी कि इस द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ से गहराई के साथ-साथ इस बहिःस्राव वेग के मान में भी परिवर्तन होगा। और इसलिए जब आप टंकी को अलग-अलग जगह से छेद करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ से निकलने वाले द्रव का वेग अलग-अलग है। वेग का पता कैसे हमको चलेगा? एक्चुअली जब हम उसके द्वारा तय की गई क्षैतिज दूरी देखते हैं तो उसके अनुसार हम कह सकते हैं कि इन छिद्रों से निकलने वाले द्रव का वेग अलग-अलग है। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं ये द्रव कितनी क्षैतिज दूरी तय करेगा, यानी टंकी में अलग-अलग जगह छेद करने पर ये टंकी से कितने दूर जाकर गिरेगा, और साथ में ये भी कैलकुलेट करेंगे कि कितनी मैक्सिमम दूरी तक वो जाकर गिर सकता है। साथ ही ये भी कैलकुलेट करेंगे कि द्रव कितनी अधिकतम दूरी तय कर सकता है। मान लीजिए हमने टंकी में यहाँ पर एक छिद्र बनाया है, इसकी स्वतंत्र पृष्ठ से गहराई h है और इस छिद्र से द्रव बाहर की ओर निकलेगा। इसे हम बहिःस्राव वेग कहते हैं। बहिःस्राव वेग की कैलकुलेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो बहिःस्राव वेग होगा v equal to root under two G H. और मान लीजिए ये सतह पर टंकी से x दूरी पर गिरता है। अब इस x दूरी को हमको कैलकुलेट करना है। यहाँ पर हमें समय मालूम नहीं है, तो सबसे पहले हमें समय कैलकुलेट करना पड़ेगा। इसको कैलकुलेट करने के लिए हम गति के दूसरे समीकरण का इस्तेमाल करेंगे। गति के दूसरे समीकरण से हम लिख सकते हैं s is equal to U T plus half A T square. यहाँ पर हम सारे ऊर्ध्वाधर घटकों को लिखेंगे क्योंकि ऊर्ध्वाधर घटकों के बारे में हमारे पास जानकारी मौजूद है। इस छिद्र की सतह से ऊंचाई ये h माइनस एच होगी, तो s के स्थान पर मैं h माइनस एच लिखूंगी। यहाँ पर मैं वेग का ऊर्ध्वाधर घटक लिखूंगी। वेग एक सदिश राशि है जिसके क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक होंगे। ये जो बहिस्राव वेग है वो तो क्षैतिज दिशा में होगा, इसीलिए इसका ऊर्ध्वाधर घटक शून्य होगा। तो इनिशियल वेलोसिटी के ऊर्ध्वाधर घटक को मैं लिखना चाहूं तो ये शून्य होगा इंटू टी प्लस हाफ, यहाँ ए के स्थान पर हम त्वरण का ऊर्ध्वाधर घटक ही लेंगे जो कि गुरुत्वीय त्वरण के कारण ही हो रहा है, तो यहाँ पर g लिखेंगे टी स्क्वायर और इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा h माइनस एच बराबर हाफ जी टी स्क्वायर। और यहाँ से t का मान कैलकुलेट करें तो t square equal to two h minus h upon g और t बराबर होगा root under two h minus h upon g. अब ये जो t का मान हमें प्राप्त हुआ है उसकी सहायता से हम क्षैतिज दूरी ज्ञात करेंगे। हम जानते हैं बच्चों क्षैतिज दूरी बराबर होगी क्षैतिज वेग यानी कि बहिस्राव वेग इंटू समय। तो x बराबर हो जाएगा root under two g h, समय का मान लिखेंगे root under two h minus h upon g. इन दोनों को एक ही रूट के अंदर लिख देते हैं। यहाँ से g और g का मान कैंसिल हो जाएगा, टू और टू दो बार है तो ये रूट के बाहर निकल जाएँगे। मतलब हम इस समीकरण को हल कर रहे हैं, सरल कर रहे हैं। तो x बराबर मिलेगा two root under h minus h. और इस समीकरण से स्पष्ट है कि ये जो दूरी है टंकी से इस द्रव की जो छिद्र से गिरता हुआ आ रहा है वो निर्भर कर रहा है कि आपने स्वतंत्र पृष्ठ से कितनी गहराई में छिद्र बनाया है। और x का मान अधिकतम हो, मतलब ये अधिकतम दूरी पर जाके गिरे, उसके लिए h into h minus s इसका मान भी अधिकतम होना चाहिए। अब इसका मान अधिकतम निकालना है हमको। यहाँ पर हम देख रहे हैं h और h minus h ये ऐसी राशियां हैं जो एक दूसरे पर निर्भर कर रही हैं, क्योंकि h के मान के आधार पर ही आप h minus h को कैलकुलेट कर पाओगे। तो इसका मान अधिकतम निकालना है। ये अधिकतम कब होगा, इसको निकालने के लिए हम मैथमेटिकल टूल को अप्लाई करेंगे और यहाँ पर हम यूज करेंगे डिफ्रेंशिएशन का, और हम लिखेंगे differentiation of h into h minus h with respect to h. यहाँ पर जो हमने अवकलन किया है, डिफ्रेंशिएशन किया है, वो स्मॉल h के सापेक्ष किया है। यही गहराई है स्वतंत्र पृष्ठ से छिद्र की। तो इसके सापेक्ष यदि अवकलन शून्य होता है तो इस राशि का मान अधिकतम होगा। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये मिलेगा h h minus h square. इसको डिफ्रेंशिएट करना है। अब यहाँ पे दो टर्म है, दोनों को हम अलग से डिफ्रेंशिएट करेंगे। यहाँ पे जो कैपिटल H है वो टंकी की हाइट है और वो कांस्टेंट है। यहाँ पर इसको टंकी की हाइट भी बोल सकते हैं या फिर स्वतंत्र पृष्ठ की भी ऊंचाई बोल सकते हैं, और ये कांस्टेंट है। चेंज क्या हो रहा है, स्मॉल एच की वैल्यू। तो ये h ये अवकलन से बाहर हो जाएगा, तो हम लिखेंगे h d h upon d h minus, क्योंकि ये माइनस का चिन्ह है तो माइनस ही लिखेंगे यहाँ पर। ये होगा d upon d h of h square, ये बराबर जीरो होना चाहिए। अब अवकलन करते हैं। यहाँ पे अवकलन के सूत्रों को इस्तेमाल करके अवकलन किया जाएगा। D H upon D H ये होगा वन, क्योंकि हम x के सापेक्ष यदि x का अवकलन करते हैं तो वन मिलता है।
अब हमारे पास एक और सूत्र है, d upon d x of x power n, ये होता है n into x power n minus one. जो भी पावर में रहता है हम उसको सामने लिखते हैं और जो भी वेरिएबल है उसके पावर में हम एक घटा देते हैं। और इस प्रकार यहाँ पर भी हम अवकलन का सूत्र इस्तेमाल करेंगे। यहाँ देखो एच स्क्वायर है तो हम लिखेंगे d upon d h of h square, तो फॉर्मूला लगाएंगे तो ये हो जाएगा two h power two minus one, two minus one यानी कि वन, तो हमको फाइनली मिलेगा टू एच। तो अवकलन करने पर हमें मिलेगा h d h upon d h one हो जाएगा, तो यहाँ पर, आ, केवल एच आएगा, minus two h equal to zero. और यहाँ से हम देखें एच बराबर टू एच होगा और एच बराबर होगा एच अपॉन टू, यानी कि यदि स्वतंत्र पृष्ठ से आधी दूरी पर यदि हम छिद्र करते हैं टंकी में तो वो मैक्सिमम दूरी तक जाकर गिरेगा। अब ये मैक्सिमम दूरी कितनी होगी, तो दूरी तो अभी हमने ज्ञात किया, इस सूत्र में हम मान रख देते हैं। दूरी थी x equal to two root under h into h minus h, तो h के स्थान पर एच अपॉन टू रखते हैं और उसे सॉल्व करेंगे तो ये अधिकतम दूरी h के बराबर ही होगी। मतलब इस छिद्र से निकलने वाले द्रव के द्वारा तय की गई अधिकतम दूरी इस द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ की ऊंचाई के बराबर होगी। तो इस तरह से हमने टोरिसेली के प्रमेय का उपयोग करके बहिस्राव वेग को ज्ञात किया और छिद्र से निकलने वाले द्रव के द्वारा तय की गई अधिकतम दूरी के मान को भी कैलकुलेट किया। तो चलिए इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनाते हैं।
एक टंकी में पानी के तल की ऊंचाई 90 सेंटीमीटर है। टंकी की तली से उस छिद्र की ऊंचाई क्या होगी जिसके लिए क्षैतिज परास अधिकतम हो? इस छिद्र पर बहिस्राव वेग क्या होगा? यहाँ पर g बराबर 10 मीटर प्रति वर्ग सेकंड दिया गया है। तो इस प्रश्न में हमें द्रव का बहिस्राव वेग कैलकुलेट करना है। तो हम देखते हैं कि प्रश्न में क्या-क्या दिया गया है। H बराबर 90 सेंटीमीटर है, तो क्षैतिज दूरी अधिकतम होगी यदि h बराबर h बाई टू होता है, यानी 90 अपॉन टू होगा, यानी कि 45 सेंटीमीटर। तो जब टंकी के आधे हिस्से में हम छेद करेंगे तो इस छिद्र से निकलने वाले द्रव के द्वारा अधिकतम क्षैतिज परास तय किया जाएगा। अब 45 सेंटीमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये होगा 45 into ten to the power minus two metre. बहिस्राव वेग का सूत्र होता है v equal to root under two G H, तो हम लिखेंगे root under two into ten into forty five into ten to the power minus two और सॉल्व करने पर हमें मिलेगा 3 मीटर प्रति सेकेंड।